हेई, वाट्स अब गाईज, वेलकम टू माई YouTube चैनेल, IT Creators, तो आज इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा, ऐसा एक स्मार्ट LED प्रोजेक्टर, जो प्रोजेक्टर में आपको मिलेगा Android फीचर, यानि इस प्रोजेक्टर को आपका स्मार्टफोन से कनेक्ट करके, स्मार्ट आपको मिलता रहेगा, तो गाईज, यह स्मार्ट LED प्रोजेक्टर को अपको आपको बता देता हूँ, जैसे की इस LED प्रोजेक्टर बॉक्स का आउटसाइड में में सन किया गया है, आपको 180 इंच, लाट स्पीन, स्क्रीन सेयर, स्मार्ट मोबाइल लिंक, USB फ्लाग औन प् तो इस projector box को unboxing करने के बाद इसके अंदर से आपको मिलेगा ब्लैक कलर का LED स्मार्ट प्रोजेक्टर तो प्रोजेक्टर के बाद आपको मिलेगा एक packet तो इस packet के अंदर से आपको मिलेगा एक 3.5 mm बाला CD DVD केभील प्रोजेक्टर को power supply देने के लिए portable power केभील और प्रोजेक्टर के साथ कंप्यूटर कनेट करने के लिए VGA Kevel और ये स्मार्ट प्रोजेक्टर को easily operate करने के लिए आपको दिया जाएगा एक remote controller और इसके साथ प्रोजेक्टर लेंगा को clean राखने के लिए दिया गया है एक cotton clothes तो guys box के अंदर से ये सभी content मिलने के बाद finally आपको मिलेगा एक user guide manual book जिसको full English में लिखा गया है तो ये user guide manual book को पड़के ये smart LED projector को आप सही से operate कर पाओगे तो guys ये है हमारा smart LED projector तो इस projector lens का right side में आपको मिलेगा दो scroll ring इस में से एक ring को घुमा के projection display को up and down कर सकते हो एंड second ring को घुमा के projection display में focus कर सकते हो यानि आपका projection display को जितना बड़ा करोगे उसके बाद इस ring को घुमा के आपका projection display का clarity increase करने के लिए ये focus ring को दिया गया है तो guys इस projector का पीछे में दिया गया है दो USB port, दो HDMI port, एक RJ45 LAN port, एक VGA port, audio के लिए input output port, power port and a switch जिसको directly power cable से power cut करने के लिए दिया गया है और इस projector का left side में अंदर का गरम हावा निकलने के लिए बहुत सरा छेद रखा गया है तो इसका नीचे में देखोगे तो आपको मिलेगा एक mini stand जिसको ऐसे open करके इस projector को थोड़ा सा उपर कर सकते हो और guys इस projector का उपर side में आपको मिलेगा बहुत सारा useful buttons जैसे की on off button, menu button, for navigation button, exit button and previous यानी back button तो ये सबी button को प्रेस करके इस projector को आप easily operate कर पाओगे तो इस projector का पीछे में मिलेबाला दो USB port में mouse keyboard लगाने से लेके plug and play किसी भी USB device को इसमें लगा के operate कर सकते हो और भी इस projector के साथ external speaker जैसे के Bluetooth speaker, home theater ये सबी speaker को connect करके projector का sound को और भी increase कर सकते हो तो इस projector का पीछे में मिलेबाला HDMI port के मदद से gaming console, laptop ये सब चीज़ को connect करके projector डिस्पले में इसका display को show करा सकते हो तो आभी इस projector को on करके आपको दिखा देता हूँ तो ये projector on होने के बाद Android logo दिखा के कुछ इस तरीके से start होता है तो start होने के बाद projection डिस्पले में देखने को मिलेगा Android, USB, HDMI, TV and VGA option तो ये सभी option को चूज करके आपका मर्जी से ये projector को आप चला सकते हो तो मैंने first Android option को चूज करके आपको दिखाऊंगा तो इस projector में Android को चलाने के बाद आपको कुछ ऐसे menus देखने को मिलेगा और इसका settings में जाने के बाद आपको मिलेगा Wi-Fi, brightness, sound, ये सब कुछ जैसे कि एक Android smartphone में दिया जाता है तो इसमें Android smartphone की तरह Play Store को भी दिया गया है जिससे आप आपका मनपसंद, games, apps, ये सबी चीज़ को डाउनलोड करके इस projector में आप चला सकते हो तो अभी आपको इस projector में YouTube चला के दिखाता हूँ तो इस projector में YouTube चलाने के बाद आपको कुछ ऐसे देखने को मिलेगा तो जैसे की मैंने बोला था इस projector के साथ mouse keyboard यूज़ कर सकते हो तो इसके साथ आभी wireless mouse यूज़ कर रहा हूँ जिससे इस projector को operate करना बहुती easy हो गया है तो guys इस projector में first IT Creators का किसी वीडियो चला के आपको video test दिखा देता हूँ एन कुछ basic features को इस fitness tracker box का outside में mention किया गया है तो first ये fitness tracker box को unboxing करके आपको दिखा देता हूँ आज मेरे plan है कि ये amazing projector का video अब सभी को दिखा के खूस कर देना तो guys जैसे के मैंने बोला था किसी भी gaming console या laptop को इस projector के साथ connect करके उसका screen को इस projector के मदब से display करा सकते हो तो आपका playstation gaming console को इस projector के साथ connect करके big screen में आप game खेल सकते हो और भी इस projector का एक amazing feature आपको तब बताना भूली गया हूँ इस projector के साथ TV का setup box को connect करके इसमें आप TV देख सकते हो तो cricket match से लेके football match का final तक ये projector आपको and आपका दोस्तों को बहुत ही entertain करेगा तो guys ये था हमारा smart LED projector का quick unboxing and review तो ये projector एक android smart projector होने के वज़ा से ये आपके लिए based and useful हो सकता है तो इसका purchase link मैं video description में दे दूँगा तो ये से आप purchase कर सकते हो So guys ये amazing video के लिए एक like तो बनता ही है and मुझे comment करके बताएए ए वीडियो का कौन सा part आपको सबसे dancing लगा और ये वीडियो को facebook, whatsapp में share करके आपका friends को दिखा सकते हो तो screen में मेरा profile picture को click करके IT Creators YouTube channel को अभी subscribe कर सकते हो and screen का ए टूँ वीडियो को भी देख सकते हो So thanks for watching this video guys and ta-ta take care